Dear student, class 2, यह आपका मेहत का lecture number 4 है, book का page number 26 open करेंगे, 26 page पर आपके दिये हुए right value of each and hundreds, tens and ones, वो कह रहे हैं value लिखनी है, हाल की और hundreds, tens and ones भी लिखने हैं, तो यह आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ पर hundred, tens and ones इन्होंने block बना दिये हुए हैं, पहले वाला किया हुआ है यहाँ जैसे है 256, तो यहाँ पर two जो है, वो hundred वाले में लिखनेंगे, और five tens है और वो टी वाले में आ जाएगा और six ones है, तो यह zero वाले में लिखनेंगे, आगे हम लिखा हुआ है two hundred, five tens and six ones, इसी तरह आप नीचे देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है one hundred ninety nine, तो one जो है वो क्या है hundred है हेच वाले में लिखेंगे nine जो है number two वाला ये 90 है tens है इसको nine t वाले में लिखेंगे और जो ये अगला nine है ये ones है तो इसको हम zero वाले में लिखेंगे o वाले में लिखेंगे तो ये आपका है one hundred ninety nine तो one क्या है इसमें hundred है आगे nine tens है and nine ones है इसी तरह आप नीचे देखें रिखावा है three hundred eleven three hundred है इसको h वाले खाने में लिख देंगे eleven का जो पहला one है यह पहला one जो है यह tens है इसको t वाले में लिखेंगे और जो दूसरा one है वो ones है तो उसको o वाले खाने में लिख देंगे यह है three hundred eleven तो इसको जब अब तर लिखेंगे तो रिखेंगे three hundred, three hundredths, one ten and one, one, one ones. इसी तरह next number three वाले को देखें, यह है four hundred fifty, four hundred fifty में four जो है वो hundred है, fifty का five जो है वो tens है और zero जो है वो ones है. तो इसको हम लिखेंगे four hundred, four hundredths, five tens and zero ones. तो यह इसी तरह आपने नीचे सारे कम्प्लीट करना है, पेज नबर twenty six, जैसे यह six hundred sixteen है, तो यहाँ पे six लिखेंगे, और दूसरा six tens वाले में लिखेंगे, और one जो है वो ones के o वाले खाने में लिख देंगे, तो यह आपने फिर आगे लिखने है, इसी तरह सेम, बिल्कुल जैसे मैंने उपर आपको करवाए हैं, तो यह साफ साफ करके आपने सारे लिखने हैं.